आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे के साथ ये बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रंची क्रिस्पी होममेड चॉकलेटी कुकीज़। इन कुकीज़ में ना आज हम कोई मैदा यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि रेगुलर गेहूं का आटा जिसे हम घर में रूटीन में रोटी बनाते हैं उससे बनाएंगे आज हम इसे, और वो भी बिना किसी एग्स और बिना ओवन कढ़ाई में बेक होंगी आज की ये कुकीज़। तो बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ ये 100 ग्राम यानी कि आधा कप Butter, और मैंने इसके लिए ना रेगुलर अमूल सॉल्टेड Butter ही यूज़ किया है जो हमें मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आप चाहो तो इसकी जगह अनसॉल्टेड Butter ले सकते हो या फिर अगर Desi Ghee है तो वो भी यूज़ कर सकते हो आप इसमें। बस सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि Butter या Desi Ghee जो भी आप यूज़ करें ना वो रूम टेम्परेचर के ऊपर होने चाहिए। यानी कि जैसे आप देख रहे हो कि ये Butter है ना तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड है और ना ही एकदम से मेल्टेड है ये, तो इस तरह से रूम टेम्परेचर यानी कि हल्का सॉफ्ट है ये, तो इसी तरह का यूज़ करना है हमें। तो इस Butter को पहले हमें विप कर लेना है। मैं हैंड विस्क यूज़ कर रही हूँ आज, आपके पास इलेक्ट्रिक विस्कर है तो उससे विप कर लो आप, उससे थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो इसके साथ ना इसे 3 से 4 मिनट तक विप करेंगे अच्छे से, या तब तक जब तक कि ये जो Butter है ना ये एकदम क्रीमी, फ्लफ़ी और लाइट हो जाएगा। तो इसे मैंने विप कर लिया है और आप देख रहे हो कि एकदम क्रीमी और लाइट हो गया ये कलर और टेक्सचर में। तो अब हम इस स्टेज के ऊपर इसमें डाल देंगे आधा कप पिसी हुई चीनी। नॉर्मल चीनी को ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड करके यूज़ किया मैंने। तो इस चीनी को भी अब हम Butter के साथ एक बार विप कर लेंगे तब तक जब तक कि ये एकदम लाइट, क्रीमी और फ्लफ़ी ना हो जाए अपने टेक्सचर में। तो इसे विप कर लिया मैंने और अब आप देख रहे हो कि कितना एकदम क्रीमी, लाइट और फ्लफ़ी है इसका टेक्सचर, और क्रीम जैसे स्टिफ पीक्स भी बन रही हैं अब इसमें। तो हमें इसे इतना विप करना है। तो बस अब हम इसके बाद इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें मैं डाल रही हूँ 1 कप आटा। ये नॉर्मल गेहूं का आटा है जो हम रेगुलर रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो इसके साथ बनाएंगे आज हम अपने biscuits. और इसके बाद अब इसे चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ ये 2 बड़े चम्मच अच्छे से भरकर Cocoa Powder, और साथ में ना आज मैं इसमें 1/4 छोटा चम्मच Baking Powder भी ऐड कर रही हूँ। वैसे ये ऑप्शनल है, अगर Baking Powder के बिना भी आप इन biscuits को बनाएंगे ना तब भी ये बहुत ही यमी और एकदम क्रिस्पी बनेंगे। तो इन सारी चीज़ों को छान लेंगे एक बार। अच्छा, अगर आपने पहले इसमें अनसॉल्टेड Butter यूज़ किया था तब आप इसमें ना 1 पिंच नमक ज़रूर ऐड कर लीजिएगा। तो इन ड्राई Ingredients को अब हम इस Butter और चीनी के मिक्सचर में मिक्स करेंगे और इसके लिए ना बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इस तरह से इसे मिक्स कर लेना है और इसका हम एक डो बना लेंगे। बट ध्यान रखिए कि इसे आटे की तरह मसल मसल कर गूंथना नहीं है, बस बिल्कुल हल्का हल्का सा इस तरह से मिक्स करते जाइए और ये एक डो के फॉर्म में बंधना शुरू हो जाएगा। तो मैंने इसे मिक्स कर लिया और अब आप देख रहे हो कि मिक्सचर जो है ये हल्का क्रम्बली लग रहा है, अभी भी ड्राई है ये। तो इसको बाइंड करने के लिए अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये 2 बड़े चम्मच दूध। दूध की जो क्वांटिटी है ये आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा, तो थोड़ा-थोड़ा करके ही दूध ऐड करें।
तो बस इसे भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हमारा ये डो बिल्कुल तैयार है। तो एक बार एक कुकी बनाकर चेक कर लेंगे। तो आप देख रहे हो कि अच्छे से बाइंड भी हो रही है ये और कोई बहुत ज़्यादा क्रैक्स भी नहीं है इसमें। तो बस हमारा ये डो बिल्कुल तैयार है। इसे पाँच मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे और इतनी देर में हम अपने होममेड अवन यानी कि एक तरफ कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देते हैं। तो इसके लिए ना अगर आप कढ़ाई यूज़ कर रहे हो तो कोई भी मोटे तले की कढ़ाई लेकर इसमें कोई स्टैंड रख दो या फिर इस तरह से किसी प्लेट को उल्टा करके रख देंगे और इस कढ़ाई को ऊपर से ढक के 10 मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर गर्म होने देंगे। और अगर आप इसे अवन में बेक कर रहे हैं तो इसी तरह से आपको अपने अवन को प्री हीट करना है 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए। और मोल्ड के लिए मैंने यहाँ पर ये आठ इंच का एक केक मोल्ड लिया है, एल्यूमिनियम मोल्ड है ये। अगर आपके पास ये नहीं है आप इसकी जगह कोई और केक मोल्ड ले सकते हो या फिर कोई स्टील की इस तरह की थाली या प्लेट भी यूज़ कर सकते हो आप। तो इस मोल्ड को पहले ग्रीस कर लेंगे अच्छे से। तो ऑयल के साथ ग्रीस कर रही हूँ मैं इसे। अच्छा, इसी तरह से अगर आप अवन में बना रहे हो तो उसके लिए मैंने इस तरह की स्टील सॉरी एल्यूमिनियम की ही एक ट्रे ली है, इसको भी मैं ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ। तो बस हमारा मोल्ड भी तैयार है। इसके बाद अब हम अपनी कुकीज़ बनाएंगे। तो इसके लिए इस डो का थोड़ा सा पोर्शन लेंगे। छोटी या बड़ी कुकीज़ जितनी भी आप बनाना चाहते हो वैसे बना लो, और पतली या मोटी जिससे भी पसंद है आपको उतनी बना सकते हो आप। तो बस इस तरह से इसे हाथों में रख के थोड़ा फ्लैट कर लेंगे। साइड से अगर क्रैक्स हैं तो उसे हल्का हल्का सील कर लो। तो हमारी ये एक कुकी तैयार हो गई है। इसे रखेंगे ग्रीस किए हुए मोल्ड में। इसी तरह से बाकी की कुकीज़ को बना लेंगे। अच्छा, मोल्ड में इन कुकीज़ को रखने के लिए ना आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इन कुकीज़ के बीच में भी हमें थोड़ा गैप रखना है और साइड से भी हम इसे थोड़ा सा आगे की तरफ रखेंगे, क्योंकि जब ये कुकीज़ बेक होंगी ना तब ये थोड़ी फैल जाती हैं, इसलिए हमें इसे थोड़ी दूरी पर रखना है जैसे मैंने रखा है, और साइड से भी थोड़ा आगे रखेंगे इसे हम। और इसे और भी चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए और थोड़ा सा गार्निश करने के लिए मैं इसके ऊपर ये चोको चिप्स लगा रही हूँ। ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो या इसकी जगह ड्राई फ्रूट्स लगा लो, जैसे भी अपनी कुकीज़ को चाहो वैसे बना सकते हो आप। तो बस ये मोल्ड तैयार है। कढ़ाई भी अब अच्छे से गर्म हो गई है, तो मोल्ड को इसमें रख देंगे और इन कुकीज़ को ना अब हम लो फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे। तकरीबन 18 से 25 मिनट लगेंगे आपको। अगर आपने कुकीज़ काफ़ी पतली बनाई हैं तो ये जल्दी बन जाएंगी, अगर थोड़ी सी मोटी रखी हैं तो बनने में थोड़ा टाइम लग जाएगा। तो इसलिए ना 15 मिनट के बाद आप इसे एक बार चेक कर लीजिएगा। और अब थोड़ी सी कुकीज़ को मैं अवन में भी बेक करके बता रही हूँ आपको। तो इसके लिए उसी तरह से कुकीज़ बना ली हैं, थोड़े थोड़े गैप पर रखनी है हमें। और अवन अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें अब हम अपनी ट्रे रख देंगे और इन कुकीज़ को अब हम बेक करेंगे 180 डिग्री पर तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए। अवन की टाइमिंग सबकी अपनी अपनी है, तो एक बार 8 मिनट के बाद आप इसे चेक कर लीजिएगा। तो इन कढ़ाई वाली कुकीज़ को रखे हुए मुझे पूरे 19 मिनट हुए हैं, एक बार इसे चेक कर लेंगे। अच्छा, इन्हें चेक करने के लिए ना आपको हल्का सा चाकू या फिर चम्मच से इस तरह से जब उठाकर नीचे से चेक करेंगे ना तब आपको पता चलेगा कि ये नीचे से अच्छे से पक गई हैं। क्योंकि अगर ये नॉर्मल यानी कि बिना चॉकलेट वाली कुकीज़ होती तो आपको दिखता कि इनकी जो साइड्स हैं ना ये हल्की सी ब्राउन हो जाएंगी, बट ये ऑलरेडी चॉकलेटी हैं तो साइड्स में ब्राउन कलर इतना विजिबल नहीं है। बट नीचे से चेक कर लीजिएगा, ये बिल्कुल अच्छे से पक गई होंगी। तो इन कुकीज़ को ना अब हम पहले थोड़ी देर के लिए ठंडा हो जाने देंगे। अभी ये गर्म है तो बिल्कुल सॉफ्ट हैं, जैसे जैसे ठंडी हो जाएंगी ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगी।
तो थोड़ी देर में ये अच्छे से ठंडी हो गई हैं, डीमोल्ड कर लेंगे। बड़ी आसानी से आप देख रहे हो कि अलग हो जा रही हैं ये। और नीचे का टेक्सचर देख रहे हो आप कि कितना एकदम क्रिस्पी है ये, बिल्कुल मार्केट जैसी लग रही है ये देखने में। और अंदर का टेक्सचर चेक कराती हूँ मैं आपको, क्रिस्पी है, अंदर से एकदम प्रॉपर जाली बनी है इसमें। तो बिल्कुल मार्केट जैसी, इनफैक्ट मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी बनती हैं ये कुकीज़ घर पर। तो इसे अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और इसी तरह से ये जो अवन में बेक होने के लिए रखी थी ना, इसे मैंने 10 मिनट के लिए बेक किया है। बिल्कुल अच्छे से बेक होकर ठंडी हो गई हैं ये। और इसका भी टेक्सचर और टेस्ट बिल्कुल सेम है जैसे हमने कढ़ाई में बनाई है। तो बस बिल्कुल सेम ही बनेंगी ये टेस्ट और टेक्सचर में, बस अवन में टाइम थोड़ा कम लगेगा और कढ़ाई में थोड़ा सा ज़्यादा। बट इतना सा टाइम वर्थ है इन कुकीज़ पर, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा यमी बनती हैं। तो हमारी ये गेहूं के आटे के साथ बनी हुई चॉकलेटी कुकीज़ बिल्कुल तैयार हैं। क्या आपको लग रहा है कि इसमें हमने गेहूं का आटा यूज़ किया है, कोई मैदा यूज़ नहीं किया इसमें? और टेक्सचर और टेस्ट इसका बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। आप इसे इंजॉय करो अपनी टी कॉफ़ी के साथ, ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। और इन कुकीज़ को आप एयर टाइट कंटेनर में डाल के स्टोर भी कर सकते हो, काफ़ी देर तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। तो है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी। तो फटाफट से ट्राई करो इसे, और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।